Hello everyone, welcome to my channel. आज हम करने जा रहे हैं अपना पाठ ग्यारह, रहीम के दोहे, कक्षा सात, वसंत पुस्तक, भाग दो का। तो आइए इस पाठ को स्टार्ट करते हैं। कही रहीम संपत्ति सके बनत बहुत बहु रीत, विपत्ति कसौटी जे कसे तेई साचे मीत। तो इसका अर्थ है कि रहीम जो हैं वो कहते हैं कि जब हमारे पास धन संपत्ति होती है तो हमारे बहुत से मित्र और संबंधी बन जाते हैं, परंतु जो व्यक्ति संकट के समय सहायता करता है वही सच्चा मित्र होता है। तो जो हमारा दोस्त धन और संपत्ति में हमारे साथ है, लेकिन हमारे संकट के समय हमारे साथ नहीं है, वह एक सच्चा दोस्त नहीं है। सच्चा मित्र तो वही है जो हमारे संकट के समय हमारे साथ रहे, हमारी मदद करे, वही एक सच्चा दोस्त है। अब जाल परे जल बात बही, तजी मीनन को मोह, रही मन मछरी नीर को, तऊ न छांडती छो। सो इसका अर्थ है कि जो इस दोहे में रहीम कहना चाह रहा है कि जल के प्रति मछली के गहरे प्रेम के बारे में बताया है, और जो मछली है वो जल से प्रेम करती है, पर जल जो है यानी कि जो पानी है, नीर है, वो मछली से प्रेम नहीं करता है। रहीम कहते हैं कि जब मछली पकड़ने के लिए जाल को जल में डाला जाता है तो मछलियों के प्रति मोह को छोड़कर जल शीघ्र ही जाल से बाहर जाता है, बह जाता है, लेकिन मछलियाँ जल के प्रति अपने प्रेम को नहीं ख़त्म कर पाती, वे जल से आगे होते ही तड़प तड़प कर मर जाती हैं। तो जो मछलियाँ हैं उनको जल से बहुत ज़्यादा प्रेम है, लेकिन जल को मछलियों से प्रेम नहीं है। जब भी कोई मछली पकड़ने वाला आता है, वो जाल को जल में डालता है तो जल में से जो मछलियाँ हैं वो तो उसमें ही रह जाती हैं, और जो पान, पानी है, जल है, वो बहकर चला जाता है। और मछलियाँ पानी से या जल से दूर होते ही तड़प तड़प कर मर जाती हैं। अब है तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। वह कहते हैं, यानी कि रहीम कहते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष स्वयं फल नहीं खाता है, सरोवर स्वयं पानी नहीं पीता है, ठीक उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति धन व्यक्ति धन का संचय खुद के लिए ना करके परोपकार के लिए करता है। तो जैसे कि वृक्ष है, पेड़ है, वो अपना फल या फल जो है वो खुद नहीं खाता है, ना कि सरोवर है जो रिवर्स हैं, अलग-अलग हैं, ओशंस, रिवर्स, सीज वगैरह, वो अपना पानी खुद नहीं पीते हैं, उनका पानी भी हम पीते हैं। ऐसे ही जो सज्जन व्यक्ति है, अच्छा व्यक्ति है, वो धन का संचय खुद के लिए ना करके, वो खुद के लिए नहीं यूज़ करता है उसको, और औरों के लिए परोपकार करता है उसी धन से। आगे है, थोथे बादर कवार के जयो रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भये करे पाछली बात। तो अर्थ है कि इस दोहे में क्या जो रहीम है वो ये कहना चाह रहा है कि कवार मास के बादलों का जो वर्णन है वो किया गया है इसमें। और रहीम जो है वो कह रहा है कि कवार मास में आकाश में बिना पानी के खाली बादल केवल केवल गरजते हैं, बरसते नहीं। ठीक उसी प्रकार धनी पुरुष गरीब हो जाने पर भी अपने सुख के दिनों की बात याद करके घमंड भरी बातें बोलते रहते हैं। तो जो बादल है वो जो कवार का महीना होता है उसमें उनमें पानी नहीं होता, इसलिए वो गरजते हैं सिर्फ, वो बरसात नहीं कर पाते, सिर्फ गरज के रह जाते हैं। ऐसे ही कोई भी धनी व्यक्ति जो होता है, धनी पुरुष, धनी व्यक्ति जो होता है, वो गरीब बनने के बाद भी अपने पिछले दिन बीती बातों को याद कर कर के कभी घमंड नहीं छोड़ता है और ऐसे ही बात करता है। धरती की सी रीत है सीत घाम ओ मेह, जैसी परे सो सही रहे त्यों रहीम यह दे। तो इसका अर्थ है कि रहीम जो है वो कहते हैं कि शरीर के की झेलने की रीति धरती के समान होनी चाहिए। जिस प्रकार धरती सर्दी, गर्मी और वर्षा को विपरीत स्थितियों को सहन कर लेती है, उसी प्रकार मनुष्य को भी शरीर भी ऐसी ही होनी चाहिए जो जीवन में आने वाली सारे सुख दुख को भी आ, कैसी भी परिस्थिति हो उसको झेल पाए, उन्हें सहन कर पाए। तो जैसे कि धरती है वो वो गर्मी, सर्दी, वर्षा जो भी चीज़ हो, अर्थक्वेक वगैरह जो है सबको सहन कर जाती है, वैसे ही एक मनुष्य का शरीर भी ऐसा ही होना चाहिए कि कोई भी सुख दुख आए, कुछ भी आए, कैसी भी परिस्थिति हो, वो उसे सहन कर पाए। तो ये थे हम, ये हमारा चैप्टर था रहीम के दोहे। आशा करती हूँ आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी थी। And don't forget to like, subscribe, share. So bye everyone, thank you for watching my video.